हालो फ्रेंज आप सभी को नीलम होम कीचन में स्वागत थे आज मैं केले पकाने का टिप्स बताऊंगी अब देखिए गर्मियो का सीजन चालू है मैं बिना केमिकल का केला पकाने का तरीका बताऊंगी देखिए मैंने कच्चे केले मार्केट से लाए हूँ यह देखिए करीब एक दरजन है और लोग कहते हैं कच्चे केले पाकते नहीं है बहुत लोग कहते हैं एक केले सब्जी बनाने के काम आते हैं ये पक नहीं पाते हैं मैं आपको बताऊंगी गर्मियों को सीजन में कच्चे केले को घर पे आसानी से पका सकते हैं और आप बिना केमिकल के केला पका सकते हैं मैं आपको पूरी एक सेपरिमेंट करके दिखाऊंगी कि केले को कैसे घर पर पका सकते हैं बेल्कुल आसान तरीके से यह देखिए मैंने एक किलास पाने ले ली हूँ लगबक 100 गरम के आसपास पाने ली हूँ इसमें दो चमच नमक डाली हूँ इस पानी और नमक को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ यह देखिए नमक और पानी को केले के उपर चारो तरफ छीटा मारते हैं ताकि यह केला अच्छी तरह से भीग जाए इस केले को पकाने के लिए एक काटन का कपा लेती हूँ आप चाहते पेपर उच कर सकते हैं देखिए मैं इस काटन कपड़े को फर्स पे मैं इसको नीचे रख रही हूँ और इसमें केले को मैं रख रही हूँ इस केले को मैं इस काटन के कपड़े में रख रही हूँ और देखिए मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ देखिए मैं कैसे फोल्ड कर रहे हूं ताकि इसमें हावा न जाए और मैं इसको किसी बॉक्स या अलमारी में रख लेते हैं ताकि इसमें हावा न जाए ठंडी की सीजन में इसको 24 घंटा तक रखेंगे और गर्वियों को सीजन में हम इसको 12 घंटा तक रखेंगे अब मैं इसको किसी अलमारी या बॉक्स में रख लेती हूं और इसको बारा घंटा बाद इसको निकालूंगी अब मैं इसको बारा घंटा बाद निकालती हूं यह देखिए केला पक के अच्छे से तयार हो चुका है आप देख सकते हैं कितना अच्छे से पक चुका है और नियुकर को अच्छे तरीके से अच्छे तरीके सब्सक्राल की टो और चुका है और इसान तरीके से घर पे पका है नos स्वाइब जाय सुझार से जाल represented है आप बस उसको इस्तवाल करिए और आप भी अच्छी तरह से केले को घर पर पका सकते हैं अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक करें कमेंट करें और सेयर करें